अच्छा जी, देखो यार, ये हमारे पास ये मेरी प्रोफाइल है, ठीक है। और आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ स्ट्रक्चर के हमने linkedin पे कैसे बनानी है प्रोफाइल और किस तरह हमने ना linkedin को ऑप्टिमाइज़ रखना है। देखो पहली चीज़ तो देख लो कि प्रोफाइल पिक्चर है वो होनी चाहिए प्रोफेशनल। प्रोफेशनल पिक्चर का मतलब ये नहीं कि आप डिज़ाइन मार दो अंदर, प्लेन बैकग्राउंड होना चाहिए, प्लेन बैकग्राउंड <clears throat> प्लेन बैकग्राउंड होना चाहिए बैकग्राउंड के ऊपर प्रोफाइल पिक्चर के अंदर। और एट the end आपका जो कवर फोटो है, देखो मेरा कवर फोटो कितना अच्छा लग रहा है। कवर फोटो ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर आप एक्सप्लेन करो अपनी स्किल्स के बारे में, ठीक है, या फिर आप एक्सप्लेन कर पाओ कि आपको आप अपने क्लाइंट को किस तरह हेल्प कर सकते हो। कवर फोटो आपका इस तरह होना चाहिए। अब लेट से मैंने कहा यार मैं क्लाइंट को हेल्प कर सकता हूँ, गूगल एड्स और पीपीसी एक्सपर्ट हूँ मैं, Facebook एड्स और गूगल एड्स चलाता हूँ, ये मेरा काम है, तो इस तरह मैं अपने क्लाइंट को हेल्प कर सकता हूँ। ये मेरी linkedin profile है। अब ये देखो नीचे मैंने कीवर्ड्स डाले हुए हैं। देखो ये इस इस बात से पहले ना मैं आपको एक चीज़ समझा दूँ। देखो कीवर्ड स्टफिंग क्या होती है। कीवर्ड स्टफिंग का मतलब होता है कि आपकी कीवर्ड्स कितने रैंक हैं आपकी linkedin profile के अंदर। जिस तरह हमारी फाइवर की होती है ना गिग, उसके अंदर हम कीवर्ड डालते हैं, इसी तरह हमने linkedin की प्रोफाइल के अंदर कीवर्ड्स ऐड करने होते हैं। क्या ऐड करने होते हैं? कीवर्ड्स, ताकि हमारी प्रोफाइल रैंक हो जाए linkedin के सर्च इंजन के अंदर। तो अगर linkedin के सर्च इंजन के अंदर हमने अपने आप को रैंक करना है तो हम कीवर्ड स्टफिंग करेंगे, ठीक है। उन कीवर्ड्स को हम सोचेंगे, माइंड के अंदर लेकर आएंगे, वो कीवर्ड्स जो कि हम हमारे हाईली रेलिवेंट हैं, जो वो कीवर्ड जो कि हमारे हाईली रेलिवेंट हैं, जो कि हमारा रिक्रूटर सोचेगा जब उसने हमें हायर करना है। इसी तरह अब हमारे पास लेट से मैं डिजिटल मार्केटर हूँ, मैं गूगल एड्स एक्सपर्ट हूँ, मैं Facebook एड्स एक्सपर्ट हूँ, मैं सोशल मीडिया मार्केटिंग करता हूँ, सर्च इंजन मार्केटिंग करता हूँ। मैंने तीन से चार कीवर्ड्स पकड़ लिए। इन तीन से चार कीवर्ड्स को मैंने यूज़ करना है। किस लिए यूज़ करना है? मैं यूज़ करूँगा ताकि मेरी आ, अपनी आ, वो हो जाए, क्या कहते हैं, रैंक हो जाए प्रोफाइल सर्च इंजन के अंदर। अब देखो ज़रा हेल्पिंग, अब मैंने इसके अंदर ना कीवर्ड स्टफ किया हुआ है, Muhammad Rafay क्या कि डिजिटल मार्केटर मैंने ऐड किया, ये मेरा कीवर्ड है। मैं इधर Facebook एड्स एक्सपर्ट भी लिख सकता हूँ, मेरा कीवर्ड है, गूगल एड्स एक्सपर्ट भी लिख सकता हूँ, मेरा कीवर्ड है, ठीक है। उसके बाद मैंने ये हेडलाइन लिखी। हेडलाइन किस तरह लिखेंगे, ये यहाँ पे यहाँ पे बटन है पेन का, इसको मैं क्लिक करूँगा, ये मेरी हेडलाइन बन जाएगी। ये देखो यार, ये मेरी हेडलाइन है कि मैंने Muhammad Rafay मोहम्मद पे फर्स्ट नेम लिखा है, लास्ट नेम के आगे मैंने स्टार का इमोजी निकाला है और एट the end मैंने डिजिटल मार्केटर लिख लिया, ठीक है। और एट the end यहाँ पे हेडलाइन का ऑप्शन है helping e commerce business to scale using PPC ads. अब देखो मैंने पहली जो हेडलाइन की जो पहली लाइन है ना, पहली लाइन वो मैंने क्लाइंट सेंट्रिक लिखी है। क्लाइंट सेंट्रिक का क्या मतलब है? क्लाइंट सेंट्रिक का मतलब है कि भाई मेरी जो पहली लाइन है, जब भी कोई भी क्लाइंट पढ़ेगा ना तो उसको पता लग जाएगा कि ये बंदा करता क्या है। तो अब कोई भी मेरी कोई भी क्लाइंट मेरी प्रोफाइल पे पहली बार जाएगा, वो मेरी पहली लाइन पढ़ेगा ना, वो कहेगा यार अच्छा ये बंदा ई कॉमर्स बिजनेसेस को एड्स रन करता है, गूगल एड्स या Facebook एड्स रन करता है ई कॉमर्स बिजनेसेस के लिए, ठीक है। अब लोगों को पता लग गया, उन्होंने जब मेरी प्रोफाइल खोल के देखी उन्हें पता लग गया कि यार ये बंदा ये काम करता है। इतना आसान। देखो ये काम करता है बंदा, पीपीसी एड्स रन करता है ई कॉमर्स बिजनेसेस के लिए, ये मैंने आराम से बता दिया। अब पहली लाइन हमेशा आपकी क्लाइंट सेंट्रिक होनी चाहिए, क्लाइंट सेंट्रिक होनी चाहिए। अगर आपकी क्लाइंट सेंट्रिक नहीं होगी तो क्लाइंट आपकी प्रोफाइल पे देखेगा और अननेसेसरी उसके लिए कीवर्ड्स ऐड हुए होंगे। अननेसेसरी हमने कीवर्ड्स नहीं ऐड करने, उनका कोई फ़ायदा नहीं है, इसीलिए हम अपनी प्रोफाइल क्लाइंट सेंट्रिक ही बनाएंगे। अब ये देखो यहाँ पे उसके बाद हमारे पास आ जाएगा गूगल एड्स एक्सपर्ट, ये भी क्या है, ये कीवर्ड है। डिजिटल मार्केटर, ये भी कीवर्ड है। Facebook एड्स, ये मैंने अपने सारे के सारे कीवर्ड स्टफ कर दिए आफ्टर my headline. Headline के अंदर मैंने क्लाइंट सेंट्रिक लिखी, उसके बाद मैंने कीवर्ड स्टफ कर दिए। अच्छा, एक और बड़े मज़े की चीज़ है, मैंने अपनी लोकेशन कहाँ रखी हुई है, San Francisco California United States. क्यों रखी हुई है, रीज़न क्या? देखो जब आपका रिक्रूटर सर्च करता है ना आपके बारे में कि भाई अब मुझे बंदा चाहिए, वो बंदा चाहिए जो कि सैन फ्रांसिस्को के अंदर रहता हो। आपके रिक्रूटर ने सर्च किया कि मुझे वो बंदा चाहिए जो कि सैन फ्रांसिस्को के अंदर रहता हो और वो गूगल एड्स एक्सपर्ट हो, तो क्या आपकी प्रोफाइल शो होगी? अगर आप अपने पाकिस्तान का, पाकिस्तान का शो करोगे, मुझे पता है यार किसी तरीके से किसी पॉइंट ऑफ व्यू से ये रॉन्ग भी है, लेकिन इससे आपको फ़ायदा ज़्यादा होता है। कैसे कि आपको क्लाइंट्स के मैसेजेस ज़्यादा आते हैं, क्योंकि अगर उसको लग रहा है कि यार ये बंदा सैन फ्रांसिस्को में बैठा है या यूएसए में बैठा है, जहाँ पे भी बैठा है, तो आपको गोरों के मैसेजेस ज़्यादा आएंगे एज़ कंपेयर के पाकिस्तानियों के मैसेजेस आए आपको, ठीक है। तो गोरों के मैसेजेस अगर आपने ज़्यादा लेने हैं तो जिस कंट्री के अंदर आप काम करना चाहते हो, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर काम करना चाहते हो या यूनाइटेड किंगडम के अंदर काम करना चाहते हो, तो उधर की अपनी लोकेशन ज़रूर ऐड करना। अगर आप उधर की लोकेशन ऐड करोगे तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाएगा। अच्छा, अब आपने सोच लेने हैं तीन से चार कीवर्ड जो कि आपने अपनी प्रोफाइल के अंदर ऐड करने हैं। देखो ये मैंने तीन से चार कीवर्ड सोच लिए हैं, तो ये मैंने हेडलाइन के अंदर डाल दिए, ये मैंने अपने नाम के अंदर कीवर्ड डाल दिया। ये देखो मेरा नाम है डिजिटल मार्केटर और इसी के अंदर मैंने कीवर्ड भी डाल दिया। उसके अलावा अब ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ है talks about Google ads, digital marketing, Facebook ads. अब ये कहाँ से आया, ये कहाँ से आया, ये मैं बताता हूँ कहाँ से आया। आप नीचे आओगे, नीचे आओगे, नीचे आओगे, यहाँ पे आएगा ऑप्शन रिसोर्सेज का। अपनी प्रोफाइल पे नीचे आओगे, यहाँ पे रिसोर्सेज का ऑप्शन होगा। इस रिसोर्सेज के ऑप्शन को आप क्लिक करोगे और सी ऑल रिसोर्सेज को क्लिक करोगे और यहाँ पे क्रिएटर मोड आपका ऑफ होगा, इसको आपने ऑन कर देना है, क्रिएटर मोड ऑन कर देना है और इधर भी आपने कीवर्ड्स ऐड कर देना है। अब मैं इधर एक और कीवर्ड ऐड कर देता हूँ, मीडिया बायर का, ठीक है, मीडिया बायर आ गया। मीडिया बायर, क्योंकि मोस्टली मेरे जो फ्यूचर क्लाइंट्स हैं वो मेरे इस नाम से मुझे सर्च करते हैं, तो मेरी प्रोफाइल इस पर शो हो जाएगी। तो इसको मैंने डन कर दिया। लो जी भाई, ये डन हो गया। ये हमारी प्रोफाइल है linkedin की।
ये देखो जनाब, ये प्रोफाइल होगी हमारी linkedin की, और इसके अंदर मैंने बता दिया कि यार आपने कीवर्ड स्टफ करने हैं। अभी हमने इतनी सी बात की है, और आपके जितने ज़्यादा कनेक्शंस होंगे, जितने ज़्यादा फ्रेंड्स होंगे, उतना ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको गोरे अप्रोच करें, और जितने ज़्यादा गोरे फ्रेंड्स होंगे उतना ज़्यादा चांसेस है कि गोरे अप्रोच करें। जितने पाकिस्तानी फ्रेंड्स होंगे उतने कम चांसेस हैं कि आपको गोरे अप्रोच करेंगे, ठीक है। मुझे तो डेली बेसिस पे गोरे अप्रोच कर रहे होते हैं। ये देखें मेरी प्रोफाइल के अंदर, ये देखो, ये गोरा, ये गोरा, ये गोरा, सारे गोरे ही हैं, ठीक है, तकरीबन सारे गोरे हैं। इन्होंने सारों ने मुझे अप्रोच किया, आप हायर करेंगे, हायर करेंगे, हायर करेंगे, देखो मुझे अप्रोच कर रहे हैं। तो आपको भी अप्रोच करेंगे उस सूरत के अंदर कि आपकी प्रोफाइल अच्छी हो, ठीक है। आपकी प्रोफाइल अगर अच्छी नहीं है तो एट the end आपको कोई अप्रोच नहीं करेगा, ना ही आपको कोई क्लाइंट मिलेगा। आप कीवर्ड स्टफ करोगे तो एट the end आपको फ़ायदा होगा, नहीं तो फ़ायदा नहीं होगा। कीवर्ड स्टफ कहाँ कहाँ करने में बताता हूँ। ये नेम के अंदर कीवर्ड स्टफ कर दिए, ये हेडलाइन के अंदर कीवर्ड स्टफ कर दिए, उसके अलावा नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे आ जाओ, यहाँ पे अबाउट सेक्शन के अंदर भी आपने पूरे कीवर्ड स्टफ करने हैं। अबाउट किस तरह बनाना है, अबाउट आपने इस तरह बताना है। देखो आपने अबाउट अपने बारे में बनाना है ना, अपने बारे में बताना नहीं है, आपने ये बताना है कि आप अपने क्लाइंट को किस तरह हेल्प कर सकते हो, ठीक है। अब देखो यार, तो बड़ा मुश्किल काम हो गया यार, मुझे कैसे पता मैं आपके क्लाइंट को कैसे हेल्प कर सकता हूँ। देखो यार, आप अपने क्लाइंट को इस तरह हेल्प कर सकते हो कि आप उसके लिए सोचो, बैठ के सोचो, आप उसके लिए ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने में किस तरह हेल्प कर सकते हो। अब लेट्स से आप कंटेंट राइटर हो, आपने कहा कि मैं आपको ऐसा कंटेंट लिख के दूंगा जिसकी बेस के ऊपर आपके जो कस्टमर्स हैं, आपके क्लाइंट के कस्टमर्स हैं, वो वो कंटेंट पढ़ेंगे और वो खुश हो जाएंगे। वो कस्टमर वो खुश होके क्लाइंट को कहेंगे कि भाई क्या बात है, क्या आपका कंटेंट है, और हम आप ही से प्रोडक्ट परचेज़ करेंगे। तो आप उसको अपनी बायो के अंदर समझा रहे हो कि आपकी वजह से उस क्लाइंट के कस्टमर्स की सेल्स बढ़ेंगी और एट the end client के कस्टमर्स बढ़ेंगे और क्लाइंट को पैसे ज़्यादा मिलेंगे। तो क्लाइंट आपकी बायो पढ़ के कहेगा यार क्या बात है, बंदा तो मेरे काम का है, ये तो मेरी हेल्प कर सकता है मुझे पैसे ज़्यादा कमाने में। तो क्लाइंट आपकी बायो पढ़ेगा और बायो पढ़ेगा और साथ में आपको मैसेज करेगा। आई बात समझ में? तो इस तरह हमने बायो लिखनी है, फुली क्लाइंट सेंट्रिक होनी चाहिए, क्लाइंट के लिए होनी चाहिए। देखो बायो हम अपनी linkedin profile दो चीज़ों के लिए बनाते हैं, एक क्लाइंट के लिए बनाते हैं और एक linkedin के एल्गोरिदम के लिए बनाते हैं। अगर आप linkedin के एल्गोरिदम के लिए सिर्फ बनाओगे, सिर्फ कीवर्ड स्टफ कर दोगे, कीवर्ड ही कीवर्ड, कीवर्ड ही कीवर्ड, तो आपकी प्रोफाइल का कोई फ़ायदा नहीं। अगर सिर्फ आप क्लाइंट के लिए बनाओगे तो फिर आपकी प्रोफाइल linkedin के एल्गोरिदम पर रैंक नहीं होगी, ठीक है। तो हमें दोनों चीज़ें साथ लेके चलनी है, हमें प्रोफाइल linkedin के एल्गोरिदम पे भी रैंक करवानी है और दूसरे एल्गोरिदम पे भी रैंक करवानी है क्लाइंट वाले।
तो हमने क्लाइंट को बताना है कि आपकी सर्विसेज से क्लाइंट किस तरह हेल्प इंक्रीज हेल्प हो सकती है, क्लाइंट को किस तरह कॉस्ट डिक्रीज़ करने में हेल्प हो सकती है या फिर कॉस्ट सेल्स इंक्रीज करने में हेल्प हो सकती है आपकी प्रोफाइल से, आपसे। तो आपने उसका आपने उसका उसने आपका बायो देखा, बायो देख के वो खुश हो जाएगा। बायो के अंदर भी कीवर्ड स्टफ करने हैं, तीन से चार कीवर्ड्स। देखो मैंने कीवर्ड स्टफ किए हैं, देखो यहाँ पे मैंने यूज़ किया हुआ सर्च इंजन मार्केटिंग, ये मेरा कीवर्ड है। सोशल मीडिया मार्केटिंग मेरा कीवर्ड है, अभी देखना मैंने कहाँ कहाँ ऐड किया है। मैं फिर सोशल मीडिया मार्केटिंग मैंने यूज़ किया। देखो कीवर्ड जितनी मर्तबा रिपीट होगा उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि आप उस कीवर्ड के ऊपर रैंक करो। देखो फिर मैंने Facebook एड्स कीवर्ड यूज़ किया, Instagram एड्स कीवर्ड यूज़ किया। ये मैं कीवर्ड्स बार बार यूज़ कर रहा हूँ ताकि मेरा इन कीवर्ड्स के ऊपर रैंक कर जाऊँ। अच्छा उसके अलावा देखो फिर सर्च इंजन मार्केटिंग मैंने यूज़ किया। उसके अलावा देखो ज़रा गूगल टू your website, नीचे नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं। अच्छा इसके अलावा देखो हमारे पास ये Facebook एड्स कैंपेन, देखो ये भी हमारा वो आ जाएगा, कीवर्ड आ जाएगा। Instagram एड्स मैंने दोबारा यूज़ किया। इसी तरह आपने अपने कीवर्ड्स बार बार यूज़ करने हैं, बायो के अंदर भी, एक्सपीरियंस के अंदर भी और दूसरी चीज़ों के अंदर। ये देखो एक्सपीरियंस के अंदर मैंने अपवर्क एक्सपीरियंस डाला तो उसके अंदर भी मैंने क्या किया है, अपना वो ऐड किया है, क्या कहते हैं, एक्सपीरियंस के अंदर कीवर्ड्स ऐड किए हैं। ये देखो गूगल एड्स के अंदर भी अपने एक्सपीरियंस के अंदर कीवर्ड्स ऐड किए हैं, देख रहे हो। ये मैंने सारे के सारे हर जगह कीवर्ड्स ऐड करनी है। अच्छा लोग सोच रहे होंगे यार कीवर्ड्स तो हम ऐड कर लिए, लेकिन हम बायो लिखे कैसे। बायो का मैंने बता दिया कि आपने क्लाइंट को किस तरह हेल्प करनी है, आप उसकी कॉस्ट कम करने में या फिर सेल्स इंक्रीज करने में। आपकी जो भी सर्विसेज आप सोचो बैठ के, या फिर गूगल पे रिसर्च कर लो कि एक ग्राफिक डिज़ाइनर, एक कंटेंट राइटर, एक वेबसाइट डिज़ाइनर, वेबसाइट डेवलपर किस तरह क्लाइंट को हेल्प कर सकता है उसके पैसे ज़्यादा कमाने या पैसे आ, कम डिक्रीज, पैसे बचाने में, यानी कॉस्ट डिक्रीज़ करने में। I hope कि आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी। एक्सपीरियंस किस तरह लिखना है, एक्सपीरियंस की भी तो जगह है ना। देखो यार ये देखो इधर एक्सपीरियंस की ऑप्शन है, ये रहा एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस किस तरह लिखना है, देखो मिनिमम तीन से चार एक्सपीरियंस आपके होने चाहिए, दो से तीन भी हो जाए तो कोई बात नहीं। तो आपने अगर फ्रीलांसर हो तो अपवर्क और फाइवर का एक्सपीरियंस ऐड कर दो। अगर फ्रीलांसर नहीं हो तो किसी अगर कंपनी में आपने पहले कभी काम किया है तो उसको ऐड कर लो एक्सपीरियंस। उसके अंदर आपने ये लिखना है कि आप अपने क्लाइंट्स को किस तरह हेल्प करते थे, आपने क्या प्रोसीजर था आपके काम करने का, आपने एक्सप्लेन कर देना कि मैं Facebook एड्स चलाता था तो मैं इस तरह चलाता था, मैं वेबसाइट डेवलप करता था तो मैं अपना इस तरह डेवलप करता था। आपने पूरा अपना जर्नी लिख देना है, उसमें पूरा एक्सप्लेन कर देना है कि आप किस तरह काम करते थे, और उसी के अंदर एक्सपीरियंस के अंदर भी कीवर्ड स्टफ कर देने हैं। जितने ज़्यादा आप कीवर्ड स्टफ करोगे अपने एक्सपीरियंस के अंदर उतना ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी और आपको कोई इशू नहीं होगा कि आपने एक्सपीरियंस कैसे ऐड करना है, कीवर्ड्स कैसे स्टफ करने हैं। और देखो यार नीचे आ जाओ, यहाँ पे हमारी स्किल्स आ जाते हैं। स्किल्स स्किल्स आपने ऐड करने हैं और उन स्किल्स के ऊपर आपने इंडोर्समेंट लेनी है, ठीक है, इंडोर्समेंट लेनी है। इंडोर्समेंट का मतलब क्या है? इंडोर्समेंट का मतलब होता है कि आप कि जो क्लाइंट आपके जो दूसरे पास्ट क्लाइंट्स हैं या फिर आपके दूसरे पीयर्स हैं, दोस्त हैं, उनको पता है कि आपको ये स्किल आता है और वो आपकी इस बात की गवाही देते हैं। इसका मतलब होता है इंडोर्समेंट। तो आपने लोगों को जाके कहना है कि यार मुझे इंडोर्समेंट दो, ठीक है। अब देखो मैं जाता हूँ किसी भी बंदे के पास जाता हूँ, अब ये देखो गुलाम मुस्तफ़ा एक बंदा है, ठीक है, इस बंदे के पास मैं जाता हूँ और इसको, इसको मैं कहता हूँ, इसको मैं इंडोर्स कर देता हूँ और ये मुझे वापस इंडोर्स कर देगा। ये मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ और इधर नीचे ऑप्शन होगा इंडोर्स का, आ रहा है ऑप्शन इंडोर्स का, तो मैं इसको इंडोर्स कर दूंगा और एट the end ये मुझे इंडोर्स कर देगा। सिंपल, मैं उसको इंडोर्स करूंगा तो वो मुझे इंडोर्स कर देगा। जितने ज़्यादा इंडोर्समेंट आपकी स्किल्स पे होंगे उतनी ज़्यादा प्रोफाइल आपकी रैंक करेगी, जितनी ज़्यादा प्रोफाइल रैंक करेगी उतने ज़्यादा क्लाइंट्स आएंगे। सिंपल, इंडोर्समेंट ले लो, प्रोफाइल के अंदर अच्छी बायो लिख लो, एक्सपीरियंस लिख लो, अच्छी तस्वीर डाल दो, कीवर्ड स्टफ कर दो। अभी ये हम प्रोफाइल तैयार कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, पर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपने रेगुलर पोस्टिंग करनी है। रेगुलर पोस्टिंग करोगे तो आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे, फॉलोअर्स बढ़ेंगे तो क्लाइंट खुद ब खुद चल कर आएगा। इस तरह linkedin के ऊपर क्लाइंट हमारा आता है। तो I hope कि आपको समझ आ गई होगी और, और हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आगे हम डिस्कस करते हैं कि हमने और क्या चीज़ें कवर करनी है।